नमस्कार, मैं बाबा अनिल अनिल मजुमदार आज आपके सामने एक मैं कहानी पेश करने जा रहा हूँ, जो कि मुझके एक subscriber जो कि पूना में किसी multinational company में कार्यरत हैं, जाति के वो भी बंगाली हैं, उनके फादर कलकत्ता में जो है पैरानॉर्मल एक्सपर्ट हैं और उनका कार्य ही भूत प्रेतों को पकड़ना। तो ज़ाहिर है जब बाप ऐसा है भूतों के विश्वास तो बेटा भी होगा। तो उस subscriber ने, जिनका नाम मैं बताऊंगा, रंजीत भट्टाचार्य, अपने दोस्तों के साथ कैफेटेरिया में बैठा हुआ था। लंच ब्रेक हो चुका था, उन लोग लंच करते बातों बातों में भूत प्रेत की बात चली। तो एक श्यामल दत्ता, वो भी बंगाली, श्यामल दत्ता ने कहा, रंजीत তোমার বাবা তো একটা প্যারানর্মাল এক্সপার্ট, কিন্তু আর তুমিও বিশ্বাস করো ভূত প্রেত পরে, তো তুমি এক আমার সাথে কি রাত্রিতে পুনার থেকে বম্বে যে N S sixty six হচ্ছে, সেখানে আমি গুগলের মধ্যে অনেকগুলো কাহানি শুনেছি, তুমি আমার সাথে চলবে? তো রঞ্জিত ভট্টাচার্য बोलता है, হ্যাঁ নিশ্চয়ই চলবো, কেমন যেতে হবে? तो श्यामल दत्ता ने श्यामल दत्ता ने कहा, আমার কাছে কার রয়েছে, বাবার কার আমার, আমি বাবার কাছ থেকে কার নিয়ে সেখানে চলবো, আর আমি দেখতে চাই কি সত্যি মত্যি ভূত প্রেতরা এখানে থাকে কি না থাকে, হ্যাঁ না। আমি এটা অনেক পড়েছি, N H sixty six Bombay Puna highway, সেখানে ভূত প্রেত একটা অনেকই हॉन्टेड जगह রয়েছে। कहने का तात्पर्य है कि दो मित्र बैठे आपस में बातें कर रहे थे कैफेटेरिया में, दोनों बंगाली। तो बंगाली में एक मतलब क्या कहते हैं, जो श्यामल दत्ता है वो जो है मेरे subscriber रंजीत भट्टाचार्य से पूछता है, कहता है कि मैंने सुना तुम्हारे पिताजी बहुत बड़े पैरानॉर्मल एक्सपर्ट हैं, बंगाल में फेमस भी हैं, तो जाहिर है कि तुम में कुछ ना कुछ तो भूत प्रेत पर विश्वास हो गई, तो क्या तुम मेरे साथ एक हॉन्टेड जगह पे चल सकते हो? तो उसने कहा कौन सी जगह है? कहा N H sixty six Bombay Puna highway, Keshari Ghat है, वहाँ पर बहुत ही भयंकर भयंकर घटनाएं हुई हैं, मैंने गूगल में पढ़ा है, तो मैं ऑफ़र कर रहा हूँ, चलोगे? तो उसने कहा হ্যাঁ আমি চলবো, हाँ मैं चलूँगा, কিন্তু কেমন করে যাবে, মানে कैसे तुम जाओगे? तो उसने कहा আমার বাবার কাছে যে কার রয়েছে সেটা আমি বাবার কাছ থেকে চেয়ে নেব, আর সেই কারের মধ্যে আমি আমি তুমি চলবো, আর যদি কোনো বন্ধু যেতে চায় তো সেও যাবে। তো ওরা বলছে হ্যাঁ ঠিক আছে। श्यामल श्यामल दत्ता की बात सुन के रंजीत भट्टाचार्य ने कहा ঠিক আছে, মানে ठीक है, আমি চলবো আজকেই রাত্রিতে, যখন আমাদের এখানে এটা খতম হয়ে যাবে, है ना, ऑफिस पीरियड, তারপরে একটুখানি ব্রেকডাউন নিয়ে তারপরে ফের আমি চলে চলবো। मतलब जब रंजीत भट्टाचार्य उस श्यामल दत्ता से कहते हैं कि जब ऑफिस का टाइम ख़त्म हो जाएगा तो थोड़ा सा ब्रेक लेके सुस्ता के फिर हम लोग चलेंगे। तो सब बात तय हो गई। एक रमेश नाम, रमेश तिवारी, वो भी उन बातचीत में जुट गया। उसने कहा मैं भी चलूँगा साथ में। तो भाई सब लोग तैयार हो गए। अब ये था कि किस समय निकला जाए। तो ड्यूटी आवर्स इनकी थी और वो करीब छः सात बजे ख़त्म होती थी। तो उन्होंने छः बजे करीब शायद ख़त्म होती थी, तो उन्होंने कहा कि हम लोग यहाँ से सात बजे निकल चलेंगे और रात में बारह एक बजे तक तो पहुँच ही जाएंगे। हुँ? तो सब लोग तैयार हो गए, तीनों लोग। जब तिवारी जी भी जुट गए बीच में तो तीन लोग हो गए। कहते हैं तीन तीन त्रिकट महाविकट, लेकिन उन लोग चूँकि इंजीनियर्स थे तीनों तीनों, तो कहा ये सब बातों में क्या, हमको तो भूत प्रेत देखना है, विश्वास करना है कि हाँ होते हैं इस जगत में भूत प्रेत। जल्दी से उन लोगों ने अपना सब काम निपटाया। शाम के ठीक छः बजे जब उनका ऑफिस का टाइम ख़त्म हो गया तो उठे, उठ के जल्दी से जो है क्या कहते हैं उन्होंने, वो जो है उन्होंने कहा कि मैं, हम लोग दोनों तुम्हारे घर चलेंगे श्यामल, वहीं से तैयार होके चले चलेंगे। तो सब लोग जो है क्या कहते हैं तैयार हो गए और तैयार होके ठीक सात बजे उन लोग श्यामल दत्ता के घर से उनके पिता की परमिशन लेके चल दिए। पिता ने कहा, देखो बेटा, बहुत दूर है, आओगे जाओगे, कल सुबह तुमको ऑफिस भी ज्वाइन करना है, तो ज़रा सा ध्यान रखना, बीच बीच में रेस्ट ले लेना गाड़ी को रोक के, और कुछ खाने पीने का सामान यहाँ से खरीदते ले जाना, खाना पीना ज़रूर। तो बंगाली तो हमेशा जो होता है मतलब मीट और मछली का शौकीन होता है। श्यामल दत्त ने कहा कि বাবা তুমি চিন্তা করবে না, আমি এখান থেকে chicken lollipop কিনে নেব, আর এর জন্যে পুরি উড়ি কিনে নেবো, এই যে পণ্ডিতজি বসে রয়েছে তার জন্যে পুরি সবজি কিনে নেবো, হ্যাঁ না, যেটা খেতে চায় পিৎজা VITA খেতে চায় তো ওটা কিনে নেবো, তুমি চিন্তা করো না, তুমি আরাম করে থাকো, আমরা কালকে সকালবেলাই চলে আসবো। सब तय हो गया। सात बजे उन लोग गाड़ी से निकले। थोड़ी दूर जाके बहुत अच्छे रेस्टोरेंट से उन्होंने chicken lollipop खरीदा, जो कि उधर महाराष्ट्र में, उधर बॉम्बे पूना हाईवे पे बहुत फेमस है, हर रेस्टोरेंट में करीब करीब मिलता है। अच्छा खासा खरीद लिया तो उन्होंने, और वहीं से उन्होंने पिज़्ज़ा की बुकिंग भी, पिज़्ज़ा भी खरीद ली उसके तिवारी जी के लिए, और चल पड़े एक अनएक्सपेक्टेड एक्सपीडिशन पे, जिसको कहते हैं घोस्ट हंटर, है ना। ठीक रात के ग्यारह बज रहे थे, ग्यारह और बारह के बीच में, और सुबह से पानी बरस रहा था, लेकिन जो जब उन लोग सात बजे करीब आठ बजे से पानी जो झमाझम गिरना शुरू हुआ है, मूसलाधार बारिश और कड़कड़ाती हुई वो, उनके पिताजी का फ़ोन आया श्यामल दत्ता के, तुम लोग लौट आओ, बहुत तेज क्या कहते पानी बरसता है इस अंधेरी रात में उस पहाड़ी क्या कहते हैं रास्ते में, और वो भी हॉन्टेड है बता रहे जैसे तुम लोग, तो भाई मुझको तो डर लग रहा, तुम लोग चले जाओ फिर कभी चले आना। कहा नहीं बाबा, अब निकले हैं तो करके आएंगे। उस बरसते पानी में चलते चले गए, चलते चले गए। ग्यारह बारह के बीच में जब वो Keshari घाट पहुँचे, खूब अंधेरा, कोई भी लाइट नहीं चल रही थी, चारों तरफ जंगल था, इधर भी जंगल उधर भी जंगल, है ना। तो उन्होंने कार को रोका और कहा, देखो ये जो भूत भूतनियाँ होती हैं, प्रेतनियाँ, कहते हैं यहाँ की जो प्रेतनी चुड़ैल है वो नॉनवेज की बहुत शौकीन है, नॉनवेज की खुशबू पाते ही वो जो है आ जाती है, और नहीं दोगे तो बहुत परेशान करती है, है ना, और खाने को मांगती है।
घनघनाती हुई रात थी, भूख सबको लगी थी। पंडित जी ने अपना पिज्ज़ा वाला वो लिया, पैकेट लिया, भका भक खाने लगे। जैसे ही जो है क्या कहते हैं उसका chicken lollipop का जो है उन्होंने वो खोला पैकेट, अरे बाप रे बाप, उसकी खुशबू, और ये खुशबू बहुत तेज़ थी और उन्होंने हल्का सा जो है खिड़की खोल रखी थी, तो करीब छः सात पीस आठ पीस तो करीब होंगे, उन लोगों के लिए काफ़ी थे। तो उनमें से निकाल निकाल कर उन्होंने खाना शुरू किया। दस मिनट बीत गए, कुछ नहीं हुआ। ग्यारहवें मिनट में ऐसा लगा कि जैसे कि क्या कहते हैं कार बहुत तेज़ किसी ने खटखटाया हो। तब तक दोनों एक एक जो है लॉलीपॉप सूझ चुके थे। दूसरा लॉलीपॉप उठा के बस मुंह में रखने वाले थे। कार अंदर से लॉक थी, खिड़कियां सब लॉक थी। पता नहीं क्या हुआ, भड़ाक से जो क्या कहते हैं ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ था श्यामल दत्ता, भड़ाक से दरवाज़ा खुला। ये तो कहो उसने सीट बेल्ट बांध रखी थी, नहीं तो गिर ही पड़ता बाहर, अपने आप ही खुल गया बिना किसी उसके। और एक भयानक सी, पहले तो बहुत सुंदर सी एक औरत दिखाई पड़ी कार के दरवाजे के पास, और उस लॉलीपॉप को इंगित करके कहने लगी, दे दे मुझे दे। वो पता नहीं महाराष्ट्रियन बोल रही थी कि हिंदी बोल रही थी, अंग्रेजी बोल रही थी, क्या नहीं, इन लोग मारे डर के कप कपी हो गए। उसने मांगा उनसे, और इसी समय तिवारी जी मारे डर के जो है पिज्ज़ा खा चुके थे। बेचारा वो भी इंजीनियर पढ़ा लिखा, लेकिन ऐसी डरावनी सिचुएशन में वो दुबक के बैठ गया कि मुझको करना है। उसने धीरे से जो है मतलब उसे पिछली सीट पर लेट ही गया है ना, कि उसको दिखाई ना पड़े। एक तभी पिछला दरवाज़ा भी था ऐसे खुला दाहिनी तरफ वाला, और वो लेटा हुआ था, उसके सर के बालों को पकड़ के किसी ने झकझोरा, घसीटने बाहर निकालने लगा। वो चीखने लगा, चिल्लाने लगा। और इधर जो है क्या कहते हैं, जो भूतनी सामने खड़ी थी, जो श्यामल दत्ता के तरफ गेट को खोला था और हाथ बढ़ा रही थी, उसने हाथ बढ़ा के पूरा पैकेट छीन लिया। और उसमें करीब चार पाँच या छः जितने भी रहे हो वो निकाल के वो भकर भकर खाने लगी। और मारे डर के इन लोग थर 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 कांपने लगे।
उसके बाद जो है मतलब उन पे एक नशीला तंद्रा जैसी छा गई, नींद जैसी छा गई और उन लोग की आँखें बंद होने लगी। धीरे धीरे वो बेहोशी की गर्त में तीनों डूबने लगे। जब सुबह, जब थोड़ी देर में उनकी आँखें खुलती हैं, एक दो घंटे बाद, करीब रात के समय पौने दो बजे थे, तब उनकी आँखें खुली। तो देखा जो है, क्या कहते हैं, उनका जो पैकेट था, कागज़, वो तो बाहर गिरा था, चबाई हुई हड्डियाँ पड़ी हुई थी और कोई भी वहाँ पर नहीं था। तो जल्दी से जो क्या कहते हैं, श्यामल दत्ता ने कार को, कार के दरवाजा, कार जो है वैसे ही चालू हालत में है ना, और पता नहीं कैसे चालू हालत में, पेट्रोल भी नहीं ख़त्म हुआ, लेकिन कार चालू थी। अब पेट्रोल की टंकी जितना भराया था, जितना खर्च हुआ था, उतने पर ही रुकी हुई थी। और कार की बत्ती जल रही थी, कार का दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था। उन्होंने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया, पीछे जो है तिवारी जी को खड़खड़ाया, तिवारी जी ने भी आँखें खोली। अरे बड़ा भयंकर मजा रहा, भाग चलो यहाँ से भैया, मैं तो नहीं रुकूँगा, नहीं तो जान पे आ जाएगी। तीनों ने कार को बंद किया और कार तो स्टार्ट किया, तुरंत ही स्टार्ट हो गया। जो उन्होंने जो है स्पीड मारी, लेकिन ये क्या, कार थोड़ी दूर पर जाके रुक गई और एक पेड़ पर से एक धीरे धीरे छाया नीचे उतरने लगा। छाया ही कहेंगे क्योंकि वो क्या पहने थी क्या नहीं, कुछ नहीं, एक औरत जैसी थी। और वो जो है कार के सामने आके खड़ी हो गई, कार रुक गई। फिर वो मुस्कुराई और जो है उसने पंजा उठाया, अपना हाथ का पंजा, और विंड स्क्रीन को खट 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 किया और जो है फिर हाथ के इशारे से कहा, जैसे वो कह रही हो कि तुमने आज मुझको खाना खिलाया, धन्यवाद, और ऐसे करके कि जाओ। उन लोग जो है चले गए। उन लोग जो है उन्होंने फिर से गाड़ी स्टार्ट की, गाड़ी रुक गई थी, गाड़ी स्टार्ट की, आगे बढ़े, बरसात हो ही रही थी, किसी तरह से उन लोग बहुत दूर निकल गए जब, तो उस समय रात के रात के करीब ढाई पौने तीन बज रहे थे। एक जगह रोकी, रोक के जो है क्या कहते हैं, एक थर्मस में वो लोग चाय भी लाए थे, चाय वाय पी, थोड़ा सा पहले कोल्ड ड्रिंक पर पी उन्होंने, फिर उसके बाद चाय पी, उसके बाद फिर तरोताज़ा होके वो सीधे अपने श्यामल दत्ता के घर में आ गए और आके उन्होंने जो अपना वो बताया है, और मज़े की बात कि वो कैमरा वैमरा सब ले गए थे, लेकिन चूँकि विश्वास करते नहीं थे भूत प्रेत पे इतना, तो इसलिए उसको मतलब यूज करना भूल गए। मारे डर के जो है जैसा उन्होंने देखा वैसा ही हुआ और वो किसी तरह से घर पहुँचे हैं और उनके पिताजी ने देखा। पिताजी ने पूछा क्या हुआ, तो उन्होंने कहा कि বাবা যেটা আমি দেখেছি সেটা অনেক ভীষণ, আমি তোমাকে বলবো না, কিন্তু তুমি যে হচ্ছে ভয় পেয়ে যাবে রাত্রিতে, তুমি মানে অনেক জোরে জোরে ওটা করবে, সেজন্যে আমি যে হচ্ছে তোমাকে বলবো না, অনেকই ভীষণ আমাদের সাথে ওটা হয়েছে। तब भी कहते कहते कह ही दिया जो कुछ भी उनके साथ हुआ था कि একটা মেয়ে প্রথমে তো আমরা যাতে কেশারি ঘাটের কাছে আমরা যখন মানে একদম পৌঁছে গিয়েছিলাম, তখন আমাদের কার যাচ্ছে ওইটা হচ্ছে ঢুকেছে, আমরা যে হচ্ছে কি একটুখানি খেয়ে টেয়ে নিই, তা আমরা হচ্ছে হচ্ছে মানে chicken lollipop যে হচ্ছে সেটাকে আমরা দুইজনে গিয়ে ওকে পিৎজা দিয়ে দিয়েছি। তো আমরা তিন তিনও বসে বসে খাচ্ছিলাম কারের মধ্যে, একটা খেয়ে নিচ্ছি। যখন দু সেকেন্ড আর থার্ড পিৎজা উঠিয়ে আমি যে হচ্ছে মানে মানে থার্ড আর ফোর্থ পিৎজা উঠিয়ে যখন ও যে chicken lollipop উঠিয়ে যখন আমরা খেতে ওই প্রারম্ভ করবে কি কারের মধ্যে খাটাক থেকে আওয়াজ হচ্ছে, আর যাচ্ছে এক আমার হচ্ছে যেদিকে আমি ড্রাইভ করছি আমার দিকে দরজা খুলে গেছে, বেল্ট লাগাচ্ছে না, পড়ে যেতে এত জোরে দরজা খুলছে। আর তারপরে যে দেখেছি একটা যে হচ্ছে মেয়ে হাত বেরিয়ে দিয়েছে, আর যে হচ্ছে হাত বেড়ে ওই যে হচ্ছে আমার কাছ থেকে chicken lollipop এমনি করে নিয়ে মানে এটা মানে একদম টেনে নিয়েছে। আর পিছনের দরজা খুলে যখন তিওয়ারিজি মারে ভয়েতে পিছনের সিটে লুকিয়ে গিয়েছিল, তার যে চুল ধরে টেনে টেনে গেছে, ও অনেক জোরে জোরে ওটা করছে। তারপরে আমরা এই এত মানে দারুণ জিনিস দেখে আমরা একদম ভয়ভীত হয়ে আমরা কোন সময় আমরা বেহোশ হয়ে গেছি আমরা জানি না। রাত্রিকে রাত্রি দেড়টা পৌনে দুইটার সময় আমার যখন চোখ খুলেছে তখন দেখি কি আমাদের যে প্যাকেট ছিল সেটা কারে বাইরে পড়ে রয়েছে, আর চিবিয়ে চিবিয়ে যে হাড় বাড় ছিল সেটা ওখানেই পড়ে রয়েছে। আমরা তাড়াতাড়ি করে বন্ধ করে আর তারপরে অনেক দূর এসে তারপরে আমরা চাটা খেয়ে ফের বাড়িতে আসলাম।
उसके फादर ने कहा, मतलब उन्होंने पूरी बता दी, उसके फादर ने कहा कोई बात नहीं, है ना, दुनिया में सब कुछ होता है, जहाँ पॉजिटिव एनर्जी होती है वहाँ नेगेटिव एनर्जी भी होती है। तुम लोगों ने एक बहुत साहसपूर्ण कार्य किया है, इसलिए लो मेरी तरफ से गिफ्ट। तीनों को उन्होंने जेब से निकाल के पाँच सौ पाँच सौ रुपये तीनों को गिफ्ट में दिए और कहा आइंदा से मुझसे मुझसे बिना पूछे ऐसे किसी हॉन्टेड एरिया में ना जाना। ये कहानी जो है पूरी आधी बंगला आधी उसमें मुझको subscriber ने फ़ोन पे सुनाया था, वही मैंने जैसा उसने कहा वैसे ही मैंने आपको बताया। इसलिए इस कहानी को पढ़ के N H sixty six Bombay Pune highway highway इसको जो है आप लोग गूगल में सर्च कर लीजिएगा। इस कहानी को मैं आज YouTube पे डाल रहा हूँ, आशा करता हूँ आपको पसंद आएगी। आप इसे हॉन्टेड दुनिया में भी देख देख सकते हैं और हमारे जो इस जो है हमारे चैनल जो आप लोग देखते हैं उस पर भी देख सकते हैं। और मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आप लोग हॉन्टेड दुनिया को प्लीज़ जैसा सब सब्सक्राइब कर करके उसके subscriber बढ़ा दीजिए और मेरे वीडियो को देख के लाइक करिए, शेयर करिए, comments करिए। मैं आभारी रहूँगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।